मध्यप्रदेश की प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी गुरुबार को मध्यप्रदेश के दौरे पर है सतना की चुनाबी सभा को संबोधित करने के बाद प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी च्छतरपूर पहुंचे इस दोरान प्रधान मंद्री मोदी ने च्छतरपूर में कहा कि आयोध्या में भगबान राम का मंदिर ना बने इसके लिए कॉंग्रेस ने भगबान राम को कालपने के पात्र बता दिया था उन्होंने बंदिल घंड को बूंद बूंद पानी के लिए तरसाया है उन्हें 100 साल तक सत्ता के लिए तरसाये PM मोदी ने कहा कि 17 के आयोध्या में जिस तरह से भक्ती से हम क्रभू सुरी राम का भब मंदिर बना रहे हैं उसी भक्ती से गरीबों के घर भी हम बनाते हैं जिन्हें PM आवास नहीं मिले हैं उन्हें मोदी की गारंटी है कि उनका घर भी बनेगा तीन दिसंबर को सरकार बापसी पर PM आवास का काम तेजी से शुरू होगा यह मोदी है जिसने चार करोड घर बनाये हैं लेकिन खुद के लिए एक घर तक नहीं बनाया मोदी ने युवाओं को खास कर फर्स टाइब बोटर से कहा है कि पूरे चुनाप को आप लीड करिए हमारे महराज चत्रसाल और दूसरे पुरवजों ने बुंदेल खंड में जल सवरक्षण की तलाबों के विकास के विरासत हमें सौंपी है के नहीं सौंपी है अच्छे से अच्छे जल प्रबन्दन की विवस्ता सौंप के गए एक नहीं गए है जाना जोर से बताईए देखे गए एक नहीं जे गए हमारे पुरवजों ने हमारे लिए इतना काम किया तक नहीं किया था बुंदेलखन जल सवरक्षन की विवस्ता में बहुत आगे था तो फिर आजादी के बार बुंदेलखन को बुंद बुंद पानी के लिए किसने तरसाया किसने तरसाया पानी के लिए किसने तरसाया क्या उस कॉंगरेस को सत्ता के लिए तरसाएंगे आप सो साल तक तरसाईए इसको सो साल तक तब इनका दिमाद ठिकान पर आएगा बीना पानी तरसना क्या होता है बीना सत्ता को कैसे तरसना होता है यह कॉंग्रेज को पता चलना चाहिए